सो कहानी की शुरुआत में हमें जैक्स प्रो नाम के एक फेमस यूट्यूब स्ट्रीमर को दिखाया जाता है, जो अपने फैंस को एक गेम में पार्टिसिपेट लेने के लिए बोल रहा था। वो अपने फैन को बताता है कि इस गेम में पूरे 12 प्लेयर्स रहेंगे और मैं तुम सबकी वीडियोस को देखकर ही 12 प्लेयर्स को चुनूंगा और इस गेम का नाम होगा ओक्टो गेम। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि पूरे 12 प्लेयर्स जैक्स प्रो के अनजान स्टूडियो पर आए हुए हैं। यहाँ पर सभी का नाम लिखने के बाद सबका फोन रख लिया जा रहा था। सभी लोग जैक्स प्रो के स्टूडियो में आकर के बहुत खुश थे और इस गेम को खेलना चाहते थे। इसके बाद जैक्स प्रो टीवी स्क्रीन के जरिए इन लोगों के सामने आता है और इन लोगों को इस गेम का नियम बताता है।
वो अपने फैंस को बताता है कि जो कोई भी इस गेम को आखिरी तक सरवाइव कर पाएगा वही इस गेम को जीत जाएगा और जो कोई भी इस गेम को जीतेगा उस बंदे को मेरे सारे सोशल मीडिया का एक्सेस मिल जाएगा।
यानी कि जो भी बंदा विनर होगा उसे मेरे डेढ़ सौ मिलियन फॉलोअर्स दे दिए जाएंगे। यह सुनने के बाद सभी लोग बहुत हैरान और खुश थे। अब सभी लोग गेम में भाग लेने के लिए खुशी खुशी राजी हो जाते हैं। इसके बाद जैक्स प्रो इन्हें पहले गेम का नाम बताता है। पहले गेम का नाम था साइमन सेस, मतलब कि अगर हम आपसे कोई काम करवाएंगे तो सबसे पहले हम साइमन कहेंगे और अगर हम आपको कोई काम कहने के लिए कहेंगे तो आपको सबसे पहले साइमन कहना है, उसके बाद वो काम करना है। और जो कोई भी गेम को हारेगा एलिमिनेटर उसे बाहर कर देगा। अभी तक सभी लोगों को ये गेम बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है, लेकिन आगे इन सभी लोगों के साथ बहुत बुरा होने वाला है। इसके बाद गेम स्टार्ट होता है। इसके बाद गेम का मेंबर साइमन बोल करके इन सभी को अपने हाथों को नाक पर रखने के लिए कहता है। इसके बाद बिना साइमन बोले हाथों को सर पर रखने के लिए कहता है। इसके बाद एक इंसान अपने हाथों को सर पर रख देता है और वो गेम को हार जाता है, क्योंकि सर पर हाथ रखने से पहले उसे साइमन बोलना था। और इसके बाद उसे गेम से एलिमिनेट कर दिया जाता है। गेम हारने का मतलब उन्हें यहाँ से बाहर नहीं बल्कि दुनिया से ही बाहर निकाल दिया जाएगा। कहने का मतलब जो गेम को हारेगा वो अपनी जान गंवाएगा। एक लड़की डर करके भागने की कोशिश करती है, लेकिन शूट करके वो भी मारी जाती है और जो बोलने की कोशिश कर रहा था उन्हें भी मार दिया जा रहा था। तभी जैक्स प्रो सबको बताता है कि साइमन ने तुम्हें ना ही बोलने के लिए कहा है और ना ही यहाँ से जाने के लिए कहा है। इसके बाद यहाँ का एक मेंबर साइमन बोल करके इन सभी को एक पैरों पर खड़े होने के लिए कहता है, लेकिन एक इंसान ज्यादा समय तक पैरों पर खड़ा नहीं हो पाता और वो मारा जाता है। एक लड़की भी अपने पैरों को नीचे रख देती है और वो भी मारी जाती है। इसी तरीके से यहाँ पर कुछ लोग होशियारी करने की कोशिश कर रहे थे और वे लोग भी मारे गए। इसके बाद जैक्स प्रो सबको बताता है कि आप लोग इस गेम को जीत चुके हो, अब आप लोग अगले राउंड में जाने के लिए तैयार हो चुके हो। तुम सभी लोग आठ लोग बचे हुए हो और तुम लोगों को अभी सात गेम और खेलना है। पहले राउंड के गेम में जो भी वीडियो बना, जैक्स प्रो उन वीडियो की क्लिप को अपने पास मंगवाता है, क्योंकि वो इन सभी लोगों के वीडियोस को अपने सोशल मीडिया पर अपलोड करेगा। और गेम समाप्त हो जाने के बाद वो अपनी गर्लफ्रेंड केटी के साथ किसी अलग आइलैंड पर चला जाएगा रहने के लिए। पहले राउंड को खत्म कर लेने के बाद बाकी बचे आठ लोगों को अगले राउंड के लिए तैयार किया जा रहा था।
और अगले गेम का नाम था होप्स कोच। गेम को खेलने से पहले इन सभी लोगों को एक एक पर्चियां बांट दी जाती है। नंबर के हिसाब से इन्हें इन डब्बों को पार करना है, लेकिन जब ये डब्बा लाल हो जाए तो इन्हें रुकना है। लाल होने के बावजूद भी ये डब्बे को क्रॉस करने की कोशिश करेंगे तो मारे जाएंगे। और अगर एक बंदा इस गेम को हार जाता है तो बाकी बचे सात लोग गेम के विनर कहलाएंगे। अब इसी तरीके से जो पहले नंबर पर इंसान आता है वो इस डब्बे को पार कर लेता है। दूसरे नंबर पर एक लड़की आती है और लाल होने के बावजूद भी वो लड़की डब्बे को क्रॉस कर देती है, यानी कि वो लड़की गेम को हार चुकी है और उसे जान से मार करके गेम से एलिमिनेट कर दिया जाता है। अब बाकी बचे सात लोग इस गेम के विनर कहलाते हैं। इसके बाद सभी लोगों को रेडी होने के लिए इनके कमरे में भेज दिया जाता है। कमरे में एक मैगजीन नाम की लड़की थी जो स्टीवन के पास जाती है और उसे परेशान करने लगती है। हालांकि स्टीवन उसे ये सब करने से मना करता है, लेकिन वो उसके साथ छेड़छाड़ कर रही थी, इसलिए स्टीवन को गुस्सा आता है और वो उसे एक रैप्टे जड़ देता है, जिससे मैगजीन नीचे गिर जाती है और उसके नाक से ब्लड निकलने लगता है। एजे उसकी मलहम पट्टी करता है और उसे शांत रहने के लिए कहता है। तीसरे गेम का नाम था ऑब्स्टेकल कोर्स। इस गेम को खेलने के लिए इन सभी लोगों को आउटसाइड एरिया में लेके जाया जाता है। जैक्स प्रो सभी को बताता है कि जो कोई भी घर जाना चाहता है उसे इस भूल भुलैया को पार करना होगा। जो कोई भी इसे पार कर दिया वो यहाँ से अपने घर वापस जा सकता है। एक लड़की को घर पर जाना था, इसलिए वो इसे पार करने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन उस लड़की को इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था कि सामने से उसे रोकने के लिए एलिमिनेटर भी सामने आएगा और अगर वो एलिमिनेटर के हाथों पकड़ी गई तो वो उसे जान से भी मार सकता है। यह जानने के बाद भी वो लड़की हार नहीं मानती है और वो इस गेम को खेलती है। हालांकि एलिमिनेटर उसे पकड़ तो लेता है, लेकिन जैसे तैसे करके वो अपने आप को छुड़ा करके बाहर आ जाती है, लेकिन फिर भी उसे शूट करके जान से मार दिया जाता है और गेम से बाहर कर दिया जाता है, क्योंकि उस लड़की ने गेम को जीतने के लिए ज्यादा समय ले लिया था। इसके बाद जैक्स प्रो सभी को कहता है कि अगर तुम्हें घर पर जाना है तो तुम लोग भी इस गेम को ट्राई कर सकते हो, लेकिन इस गेम को कोई भी नहीं खेलता है। रात में हम जैक्स प्रो की गर्लफ्रेंड को देखते हैं जो एक लड़की से जहर ले रही थी। चौथे नंबर पर गेम का नाम था म्यूजिकल चेयर। गेम का नाम सुनने के बाद आप लोग समझ ही गए होंगे कि गेम किस प्रकार का होगा। जी हाँ, आपने सही समझा है। गाना बंद होने के बाद जो कोई भी चेयर पर बैठ जाएगा वो जीत जाएगा। गाना बजना स्टार्ट हो जाता है और छह लोग चेयर के आसपास घूमने लगते हैं।
गाना बंद हो जाने के बाद जो एजे था वो चेयर पर नहीं बैठ पाता है और उसे एलिमिनेट कर दिया जाता है।
इसके बाद फिर से गाना स्टार्ट होता है और पांच लोग चेयर के आसपास घूमना शुरू कर देते हैं। इस बार जॉन गेम को हार जाता है और उसे भी एलिमिनेट कर दिया जाता है। अगले राउंड में रुथ मार्टिन चेयर पर नहीं बैठ पाती है और उसे भी एलिमिनेट कर दिया जाता है। इस बार फिर से गाना स्टार्ट होता है और इस बार कैरी चेयर पर नहीं बैठ पाती है और वो एलिमिनेट हो जाती है। जब कैरी बाहर आती है तो वो देखती है कि जो लोग एलिमिनेट हुए थे वो बिल्कुल ठीक ठाक हैं, इन लोगों को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाया गया है। अब यह देख करके कैरी बहुत खुश हो जाती है। अब इस गेम को खेलने के लिए बचे हुए थे दो लोग। तभी जैक्स प्रो इन्हें बताता है कि हमने नियम को बदल दिया है, अब लास्ट में जो कोई भी इस गेम को हारेगा वो सच में एलिमिनेट हो जाएगा। जो मैगजीन थी वो चेयर पर बैठ तो जाती है, लेकिन जो स्टीवन था वो उसके गले को दबा करके उसे जान से मारने लगता है और उसे बहुत ही बुरे तरीके से मार करके बेहोश कर देता है। इसके बाद जब वो बाहर आता है तो बाकी के लोग उसे देख करके समझ जाते हैं कि इस इंसान से सावधान रहना होगा। कुछ समय बाद जब मैगजीन की आंख खुलती है तो वो देखती है कि वो बिल्कुल ठीक ठाक है, क्योंकि जैक्स प्रो उसे मारता नहीं है बल्कि उसे अपने घर पर लेके आता है। जैक्स प्रो कहता है कि तुम बहुत बहादुर हो, मैं तुम्हें अपने काम पर रखना चाहता हूँ। मैगजीन भी जैक्स प्रो के साथ काम करने के लिए खुशी खुशी तैयार हो जाती है। इधर बचे हुए लोग काफी डरे हुए थे, आगे इनके साथ क्या होने वाला है इसके बारे में इन्हें बिल्कुल भी नहीं पता था। पांचवें नंबर पर जो गेम था उसका नाम था hide and seek. Jax Pro इन सभी को बताता है कि इस पूरे घर में तुम कहीं पर भी छुप सकते हो और जो एलिमिनेटर है वो तुम्हें ढूंढेगा। किसी एक के एलिमिनेट हो जाने के बाद बाकी के लोग इस गेम के विनर कहलाएंगे। अब एक मिनट के अंदर सभी लोग अलग अलग जगह पर जा करके छुप जाती हैं और एलिमिनेटर इन्हें ढूंढना स्टार्ट कर देता है। एलिमिनेटर से बचने के लिए स्टीवन उस जगह पर आकर के छुप जाता है जहां पर रुथ और जॉन छुपे हुए थे और जैसे ही एलिमिनेटर इस कमरे में आता है तो मौका देख करके स्टीवन रुथ को बाहर धक्का दे देता है और वो पकड़ी जाती है और इसके बाद एलिमिनेटर उसे जान से मार देता है। हालांकि कैरी उसे बचाने के लिए आती है लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी। दोस्त की मौत हो जाने के बाद कैरी काफी ज्यादा रो रही थी। इसके बाद छठे नंबर पर जो गेम था उसका नाम था टेथर बॉल। इस गेम को खेलने के लिए इन्हें आउटसाइड एरिया में लेके आया जाता है और जैक्स प्रो इन्हें बताता है कि इस गेम को जीतने के लिए तुम्हें इस बॉल को अपने हाथ से चारों तरफ मार करके घुमाना है और जो तुम्हारे अपोजिट साइड में रहेगा उसे भी यही करना है। पहले नंबर पर बारी आती है एजे और जॉन की। एजे लगातार बॉल को हिट कर रहा था इसलिए वो गेम को जीत जाता है। इसके बाद बारी आती है स्टीवन और कैरी की। स्टीवन लगातार बॉल को हिट करके इस गेम को जीत जाता है। कैरी बॉल को हिट नहीं करती है इसलिए वो हार जाती है, यानी कि अब उसका सामना होगा जॉन से। अब जॉन तो पहले से ही बहुत ज्यादा घायल था इसलिए वो कैरी से हार जाता है और एलिमिनेट हो जाता है। अब इस गेम को खत्म हो जाने के बाद बचे हुए थे सिर्फ तीन लोग। इसके बाद हम कैटी को देखते हैं जो जैक्स प्रो के लिए ड्रिंक बना रही थी और वो उस ड्रिंक में जहर को मिला देती है। वो ड्रिंक को जैक्स प्रो को देती है पीने के लिए। तभी जैक्स प्रो केटी से कहता है कि इसे तुम्हें भी ट्राई करना चाहिए, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा है। बार बार कहने के बाद भी केटी ड्रिंक को नहीं पी रही थी, जिससे जैक्स प्रो को समझ में आ जाता है कि केटी उसके साथ क्या करने वाली है। केटी वहाँ से भागने की कोशिश करती है लेकिन तभी मैगजीन गन लेकर के उसके सामने आ जाती है। मैगजीन को लग रहा था कि केटी को मार करके उसने बहुत गलत किया है, लेकिन जैक्स प्रो कहता है कि कोई बात नहीं, तुमने बिल्कुल ठीक किया है। इसके बाद ये लोग केटी के पास एक सुसाइड नोट छोड़ देते हैं। सातवें गेम का नाम था हैंगमैन। जैक्स प्रो इन्हें बताता है कि तुम लोगों को स्क्रीन पर कुछ वर्ड दिया जाएगा, वर्ड गायब हो जाएंगे और तुम्हें उसके लेटर को पहचानना है। जो जितनी जल्दी जवाब देगा उसके लिए उतना ही बेहतर होगा, क्योंकि लेट और गलत जवाब देने से उसे इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाएगा। काफी कम समय में स्टीवन इस पहेली को सोल्व कर लेता है और वो इस गेम को जीत जाता है। लेकिन इसके बाद जब एजे और कैरी का मुकाबला होता है तो एजे जानबूझ करके हार जाता है और वो एलिमिनेट हो जाता है। वो इलेक्ट्रिक शॉक से ही मारा जाता है। अब बचे हुए थे सिर्फ दो लोग, कैरी और स्टीवन। इसके बाद आठवां गेम स्टार्ट होता है और उसका नाम था capture the flag. Jax Pro इन्हें बताता है कि तुम लोगों को दौड़ते हुए जाना है और उस झंडे को सिर्फ तीन सेकंड तक पकड़ करके रखना है। तीन सेकंड से पहले जो फ्लैग को छोड़ देगा वो एलिमिनेट हो जाएगा। दोनों एक साथ फ्लैग को पकड़ तो लेते हैं, लेकिन स्टीवन कैरी को धक्का दे देता है, जिसकी वजह से उसके हाथों से फ्लैग छूट जाता है और वो एलिमिनेट हो जाती है। स्टीवन पूरे गेम का विनर हो चुका था और वो बहुत खुश था, लेकिन तभी कैरी को पता चलता है कि रेड के बाद एक ब्लैक कलर का फ्लैग था और उस फ्लैग को भी इन्हें पकड़ना था। कैरी फौरन उस फ्लैग की तरफ भागती है और उस फ्लैग को पकड़ करके गेम को जीत जाती है। स्टीवन चाहता तो इस गेम को जीत जाता, लेकिन वो खुशी से बहुत ज्यादा पागल हो गया था। वो किसी और चीज पर ध्यान नहीं देता है, इसलिए वो हार जाता है और एलिमिनेट हो जाता है। अब कैरी इस पूरे गेम को जीत चुकी थी और वो रोने लगती है। इसके तुरंत बाद कैरी को बेहोश कर दिया जाता है और जब उसकी आंख खुलती है तो वो अपने आप को एक अनजान घर में पाती है, जहाँ पर वो देखती है कि जैक्स प्रो का मास्क रखा हुआ है और वहीं पर उसे जैक्स प्रो का सोशल मीडिया का आईडी और पासवर्ड भी मिलता है। तभी वहीं पर एक इंसान आता है जिसे देख करके कैरी बहुत डर जाती है। तभी वो इंसान कहता है कि घबराओ मत, मैं तुम्हें सिर्फ यहाँ पर तुम्हारा फोन वापस करने के लिए आया हूँ। और दोस्तों फाइनली इसी के साथ ये कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है।